वेलकम है डियर स्टुडेंट डियर सबस्क्राइबर्स आपको अपनी ही चनल स्टुडेंट इस इंफार्मेशन में तो आज के इस वीडियो में हम कुछ इंपोर्टेंट अपडेट इस डिसकेस करेंगे जो इनवस्टी अफ कश्मीर की तरफ से आई है एंड कुछ नोटिफिकेशन कुछ कॉलेजिस की तरफ से आई है एंड कुछ नोटिफिकेशन के गुवर्मेट की तरफ से भी आई है वो सारे नोटिफिकेशन हम इस वीडियो में अच्छे से डिसकेस करेंगे तो चलो पहली नोटिफिकेशन देख लेते हैं तो पहली notification आई है University of Kashmir की तरफ से और इन्हों ने यहाँ पे बोला है कि जो इन्होंने MSC Botany का Entranis Test क्वाइट करवाया था 30 July 2021 को वो Entranis Paper Cancel कर दिया गया है क्योंकि बहुत सरे स्टुडेंटिस ने इस लेटर ग्रिवेन सब्मिट की थी और यह पेपर कैंसल कर दिया गया है अब इस MSC Botany की पेपर का Rexamination Conduct करवाया जाएगा एड़ इसके लिए जो डेट सिटे वो बोजल आउट की जाएगी तो सेकर नोटिफिकेशन देख लेते हैं तो नेक्स्ट नोटिफिकेशन जीडी सी कुलगाम की तरफ से आई है और इन्होंने यहां पर बोला है कि हम कल वैक्सिनेशन ड्राइव स्टार्ट करेंगे और इस लेटर इन्होंने पिदिवीज फेकलटी मेंबर को बोला है कि अब फॉर्ष सेमिस्टर betr 2021 एट बिई जि सहेंडelines ? 2020 कि जिल do स्टुडेंट्स को ight ऐ यहां पर इन्फार्म कीजिए कि कल कालेज आई है और वेक्सेन करवाये तो जो girl student GDC कुलगाम की तरफ से तो उनको मैं बताना चाहूंगा कल college जाए और वहां पर vaccine करवाए और फिर college open किया जाएंगे तो उस वाकर सिर्फ उन students को colleges में LO किया जाएगा जिनके पास vaccination की certificate होगी तो कल आप जुरूर college जाए और vaccine करवाए तो यह थी second notification GDC कुलगाम की तरफ से तो third notification जानने से पहले यहां पर बताना चाहूंगा चलनको subscribe एड वीडियो को like ज़रूर करना क्योंकि यह चाहां पर आपको education and jobs लेटे genuine update genuine notification सबसे पहले मिलते रहते हैं तो next notification देख लेते next notification जैन के government की तरफ से आई है तो इस notification में हम सिर्फ एक point discuss करेंगे जो students के लिए important है तो आप यहां पर देख लीजे all schools and higher educational institutions including coaching centers shall continue to remain closer for unsight in person teaching till further orders तो यहां पर इन्होंने साबसाब बोला कि सारे तो यहां पर इन्होंने कोई भी specific date mention नहीं किया है कि कब तक जैन के में educational institutions बंद रहेंगे तो यहां पर हम कुछ भी नहीं कह सकते कि कब तक यह higher educational institutions including so cool बंद रहेंगे तो कभी भी new order आ सकते है अब हम ही बोलेंगे कि फिलहाल जो higher educational institutions including so cool वो जैन के में बंद ही रहेंगे तो next order का वेड कीजे तो यह थे कुछ important update is important notification जो students के साथ शेर करना बहुत ही ज्यादा जरूरी था तो उम्मेद करता हूँ students यह वीडियो आपके लिए अलफ और आएगी तो dear students चाह को जरूर सबस्क्राइब करना thank you so much